हेलो एवरीवन, आज हम लोग पढ़ेंगे economics. Economics में मैंने आपको लास्ट में जो टॉपिक पढ़ाया था वो बताया था इन्फ्लेशन क्या होता है और होलसेल प्राइस इंडेक्स हमने देखा था। आज हम देखेंगे मुद्रास्फीति के प्रकार और consumer price index. इससे पहले हम देखते हैं हमारा फैक्चुअल क्वेश्चन। 25 जनवरी को होता है नेशनल वोटर्स डे, राष्ट्रीय मतदाता दिवस। ये जो युवा वोटर्स होते हैं उनको अट्रैक्ट करने के लिए मनाया जाता है ताकि वो ज़्यादा से ज़्यादा इस व्यवस्था में भाग लें, वोट करें। देखिए फैक्चुअल क्वेश्चन इसलिए ऐड करती हूँ क्योंकि इनको एक साथ याद करना डिफिकल्ट हो जाता है, तो एक एक करके ही हमें याद हो जाएँगे। इसके साथ ही मैं आपके लिए शॉर्ट वीडियोस बना रही हूँ। मैंने प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन पेपर थे उनको देखा और देखा कि कुछ टॉपिक्स हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जैसे योजनाएँ हो गई, इंडेक्स हो गए या कोई ऑर्गेनाइजेशन हो गई, तो ये सब भी हमें अच्छे से याद हो जाना चाहिए। तो इन सब के लिए मैं आपके लिए शॉर्ट वीडियो बना रही हूँ, वो कुछ सेकंड्स के होते हैं, आप उनको दिन में कई बार देख सकते हैं। तो उसको हम कर लेंगे प्रीलिम से पहले ज़्यादा से ज़्यादा। और कोई टॉपिक आपको लगता है कि उस पर बनाने चाहिए तो आप मुझे बता दीजिएगा। चलिए हम अपना आज का टॉपिक देखते हैं, मुद्रास्फीति कितने प्रकार की होती है। तो मैंने आपको पहले इन्फ्लेशन पढ़ाया था, क्या होती है मुद्रास्फीति। मैंने आपको बताया था जब वस्तुओं के प्राइस बहुत ज़्यादा बढ़ जाए, महँगाई बहुत ज़्यादा बढ़ जाए और हमारी जो मनी है उसकी वैल्यू कम हो जाए, ठीक है, तो उसको हम इन्फ्लेशन बोलते हैं कि इन्फ्लेशन बढ़ गई है। और साथ ही अगर जैसे चीज़ों की डिमांड बहुत ज़्यादा हो जाए, है ना, मांग बहुत ज़्यादा हो जाए लेकिन सप्लाई जो है आ, मतलब उनकी पूर्ति कम हो, उतनी ही रहे, तो उसको उस समय मुद्रास्फीति बढ़ जाती है। लास्ट टॉपिक में हमने अच्छे से समझा था। अब देखेंगे इसके प्रकार। तो प्रकार में क्या दिया हुआ है कि इसका जो परसेंटेज है उसके हिसाब से इसके प्रकार दिए गए हैं कि हमारे लिए कितनी सही होती है इन्फ्लेशन और कितनी खराब होती है। तो पहले इसकी टाइप में आती है रेंगती मुद्रास्फीति, क्रीपिंग इन्फ्लेशन, ठीक है। अब देखिए कोई चीज़ रेंग रही है तो स्लो स्लो रेंगेगी ना, तो जब मुद्रास्फीति की दर थ्री परसेंट या उससे कम होती है तो उसे रेंगती हुई मुद्रास्फीति कहते हैं, ठीक है। जब तीन परसेंट या उससे कम इन्फ्लेशन है तो उसको हम कहेंगे क्रीपिंग इन्फ्लेशन। यह मुद्रास्फीति का अत्यंत मंद रूप है। सामान्यतः ऐसी स्थिति विकसित देशों में होती है। अर्थव्यवस्था को गतिहीनता के प्रभावों से मुक्त रखने तथा आर्थिक विकास को प्रोत्साहन प्रदान करने के कारण इस स्थिति को वांछित माना गया है। देखिए इन्फ्लेशन में मैंने आपको पढ़ाया था कि क्या होता है ना कि चीज़ों के प्राइस बढ़ने लगते हैं और प्राइस बढ़ते हैं उस हिसाब से सैलरी भी बढ़ती है लोगों की, क्योंकि वो उतनी सैलरी होगी तभी तो वो सारी चीज़ें खरीद पाएँगे। अगर सैलरी बहुत कम रहेगी, प्राइस बहुत ज़्यादा रहेंगे तो उस सैलरी का कोई मतलब नहीं रह जाएगा। तो उस हिसाब से सैलरी भी बढ़ती है, चीज़ों के प्राइस भी बढ़ते हैं, तो प्रोडक्शन भी बढ़ता है। तो थोड़ी सी इन्फ्लेशन ज़रूरी होती है विकास, आर्थिक विकास को बनाए रखने के लिए। अगर नहीं होगी तो प्रॉब्लम हो जाएगी। तो विकसित देशों में इतनी इन्फ्लेशन होना ज़रूरी है ताकि उनका आर्थिक विकास चलता रहे, क्रीपिंग इन्फ्लेशन, ठीक है।
दूसरी होती है चलती हुई मुद्रास्फीति, वॉकिंग इन्फ्लेशन। जब मुद्रास्फीति की दर मंद मुद्रास्फीति की दर से अधिक अर्थात तीन से दस प्रतिशत के बीच होती है तो उसे चलती हुई मुद्रास्फीति कहते हैं। चलती हुई मुद्रास्फीति की मंद गति भारत जैसे विकासशील देशों के लिए अच्छी मानी गई है, किंतु दीर्घ अवधि तक चलती हुई मुद्रास्फीति को दौड़ती हुई मुद्रास्फीति या कूदती हुई मुद्रास्फीति के खतरे के संकेतक के रूप में देखा जाता है। देखिए जब अब देखिए वॉक कर रही है, मतलब थोड़ा अब फास्ट चलने लगी, ठीक है, चल रही है, तो क्या है, तीन जब तीन परसेंट से दस परसेंट के बीच इन्फ्लेशन होती है तो उसको कहते हैं वॉकिंग इन्फ्लेशन। ये जैसे जो विकासशील जो डेवलपिंग कंट्रीज है भारत, उनके लिए ज़रूरी होती है क्योंकि उनको ज़्यादा प्रोडक्शन करना है, उनको अपने विकास की गति ज़्यादा रखनी है, तो उनके लिए इतनी इन्फ्लेशन ज़रूरी होती है। लेकिन अब अब अगर वॉकिंग इन्फ्लेशन से ज़्यादा होने लगे कंटिन्यू, तो इसको खतरा माना जा सकता है कि आगे ये ज़्यादा हो सकती है, तो इसको कंट्रोल कर लेना चाहिए। अब देखिए रनिंग इन्फ्लेशन, दौड़ती हुई मुद्रास्फीति। अब क्या है, पहले क्रीपिंग थी, फिर वॉकिंग थी, अब रनिंग हो गई, मतलब और बढ़ गई है ना, उसका परसेंटेज बढ़ जाएगा। तो बढ़ती हुई कीमतों की दर में तीव्र वृद्धि को दौड़ती हुई मुद्रास्फीति कहा जाता है। देखिए जब कीमतें बहुत ज़्यादा बढ़ जाए चीज़ों की तो हम कहेंगे रनिंग इन्फ्लेशन हो गई है, मतलब मुद्रास्फीति की जर दर जो है वो 10 से 20 प्रतिशत तक बढ़ गई है, तो उसे दौड़ती हुई मुद्रास्फीति कहते हैं। इस स्थिति में सरकार द्वारा मजबूत मौद्रिक और राजकोषीय नियंत्रण उपाय किए जाने की आवश्यकता होती है, अन्यथा ये अवस्था अति मुद्रास्फीति के लिए मार्ग प्रशस्त करती है। जब इतनी ज़्यादा हो जाए रनिंग इन्फ्लेशन टेन से ट्वेंटी परसेंट, तो मतलब सरकार के लिए एक वो है खतरे की घंटी कि अब इसको हमें कंट्रोल कर ले, नहीं तो बहुत ज़्यादा इन्फ्लेशन हो जाएगी और वो कंट्रोल नहीं कर पाएंगे आगे। इसके बाद कूदती हुई मुद्रास्फीति क्या होती है, गैलोपिंग इन्फ्लेशन। तो फ्रेंड्स गैलोपिंग इन्फ्लेशन क्या होती है, ऐसी स्थिति जब वस्तु और सेवाओं की कीमतें दो या तीन अंकों की वृद्धि दर से बढ़ती है, अर्थात जब उत्पादन में बिना किसी वृद्धि के या नगण्य वृद्धि दर के कीमतें काफ़ी तेजी से बढ़ती हैं और मुद्रास्फीति की दर बीस परसेंट से अधिक हो जाती है, तो उसे कूदती हुई मुद्रास्फीति कहते हैं। इस स्थिति में स्फीति की वार्षिक वृद्धि दर अत्यंत उच्च होती है। देखिए जब हमारी इन्फ्लेशन बीस परसेंट से ज़्यादा हो जाए, मतलब हमारा प्रोडक्शन नहीं बढ़ रहा है लेकिन कीमतें बहुत ज़्यादा बढ़ रही हैं, दो या तीन अंकों में बढ़ रही है, तो उसको हम कहते हैं कि गैलोपिंग इन्फ्लेशन है, कूदती हुई इन्फ्लेशन है। ठीक है, ये बहुत, इसमें क्या होता है, जो हमारी इन्फ्लेशन होती है उसकी दर बहुत ज़्यादा होती है, वार्षिक वृद्धि दर, इसको भी कंट्रोल करना बहुत ज़रूरी हो जाता है। इसके बाद आती है अति मुद्रास्फीति, हाइपर इन्फ्लेशन। जब स्फीति की दर तीन अंकों से भी अधिक हो जाए तो उसे अति मुद्रास्फीति कहते हैं। इस स्थिति में स्थिर आय वाली सभी परिसंपत्तियां यथा वेतन, बचत, गिरवी आदि का वास्तविक मूल्य कम हो जाता है। इस स्थिति में पत्र मुद्रा बेकार हो जाती है। देखिए जब इन्फ्लेशन तीन अंकों से ज़्यादा हो जाए, है ना, उसे हम कहते हैं हाइपर इन्फ्लेशन। इसमें क्या होगा, जो आपकी स्थिर मतलब जो आपकी फिक्स्ड एसेट्स होंगी ना, वो भी जैसे वेतन हो गया या फिर कुछ भी होगा, पॉलिसीज़ हो गई, कुछ भी, तो उनका भी मूल्य कम होने लगता है। इस स्थिति में जो पत्र मुद्रा होती है, पत्र मुद्रा मतलब जो अपन पैसे देते हैं ना और सामान लेते हैं, वो एकदम बेकार हो जाती है, किसी यूज़ की नहीं रहती है। आप कितने भी पैसे लेकर जाएँगे आपको सामान नहीं मिल पाएगा, या बहुत ज़्यादा पैसे लेके जाने पे आपको सामान मिल पाएगा। ऐसी इन्फ्लेशन जिम्बाब्वे में मैंने आपको पढ़ाया था। हाँ, अफ्रीका में जिम्बाब्वे, एक बार जर्मनी में और शायद अभी वेनेजुएला में ऐसी स्थिति आ गई थी। इस स्थिति में क्या होता है, हमारी मनी ही एकदम बेकार हो जाती है, कोई मतलब ही नहीं रहता पैसे का, कंट्री भी बर्बाद हो जाती है। तो इतनी ज़्यादा हाइपर इन्फ्लेशन नहीं होनी चाहिए, ठीक है। अब मैंने आपको पहले पढ़ाया इन्फ्लेशन को मापने के कौन-कौन से इंडेक्स होते हैं। तो पहले हमने पढ़ा था होलसेल प्राइस इंडेक्स। आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि ये कौन निकालता है, क्योंकि मैंने आपको लास्ट वीडियो में पढ़ाया था। अब देखते हैं consumer price index क्या होता है। उपभोक्ता मूल्य सूचकांक लोगों के प्रतिदिन उपयोग में लाई जाने वाली वस्तुओं और सेवाओं के मूल्यों में होने वाले परिवर्तनों को मापता है। देखिए, जो मैंने आपको पढ़ा था होलसेल प्राइस इंडेक्स, उसमें क्या था, सिर्फ वस्तुएँ ली गई थी। इसमें क्या होता है, वस्तुएँ और सेवाएँ दोनों को देखते हैं हम consumer price index में। और जो चीज़ें जैसे आप कंज्यूमर हैं, ठीक है, होलसेल में क्या था कि जो होलसेलर होता है वो इकट्ठी वस्तुएँ खरीदता है तो उसको कुछ कम प्राइस में मिल जाती हैं। लेकिन जो हम कंज्यूमर है, अगर हम खरीदेंगे तो हमें एंड का जो प्राइस होगा वस्तु का, उसमें ही हमें वस्तु मिलेगी। जैसे हम बिस्किट का पैकेट लेने जाएँगे तो जो उसका अंतिम प्राइस होगा हम उतने में ही उसको खरीदेंगे। तो हमें वो चीज़ में कितनी महँगी मिल रही है, हमें हमारे लिए क्या इन्फ्लेशन बढ़ गया है, वो होता है उपभोक्ता मूल्य सूचकांक, ठीक है। हम जो प्रतिदिन उपयोग में जो हम वस्तुएँ लाते हैं उनकी उनमें क्या परिवर्तन आ गया है, इसको मापते हैं। लेकिन इस इंडेक्स को निकालने के लिए मतलब इसको कई उसमें बांटा जाता है इस इंडेक्स को, जैसे CPI IW industrial worker, ठीक है, जो इंडस्ट्रियल वर्कर होंगे उन उनका मतलब क्या, उनके लिए क्या इन्फ्लेशन कितनी बढ़ गई है, उनकी सैलरी कितनी बढ़नी चाहिए, ये सब देखने के लिए निकाला जाता है CPI IW industrial worker. इसका आधार वर्ष 2001 है। इसका संकलन श्रम एवं रोजगार मंत्रालय के श्रम ब्यूरो विभाग विभाग के द्वारा किया जाता है। देखिए वर्कर लगा है ना इसमें, वर्कर, तो वर्कर से याद रखिएगा श्रम है ना, लेबर, तो आ, मतलब लेबर से श्रम है ना, वर्कर भी एक तरीके से श्रम और रोजगार मंत्रालय ही इसको निकालता है। आधार वर्ष 2001 है। आधार वर्ष मैंने आपको समझाया था कि जिस वर्ष के हिसाब से हम आज की इन्फ्लेशन देखेंगे कि उस साल कितना प्राइस था और आज कितना प्राइस बढ़ गया है, उस वो जिस ईयर के आधार पे हम निकालते हैं उसको बेस ईयर कहते हैं। बेस ईयर ऐसा लेते हैं जिस साल कोई बहुत एक्सट्रीम घटनाएँ नहीं हुई हो, एकदम मतलब सही रहा हो पूरा साल, उसको हम बेस ईयर की तरह लेते हैं। दूसरा होता है CPI AL agriculture labour. इसका प्रयोग मूलतः विभिन्न राज्यों के कृषि मजदूरों के लिए न्यूनतम मजदूरी में संशोधन के लिए किया जाता है। इसका आधार वर्ष 1986 से 87 है। इसका संकलन भी श्रम एवं रोजगार मंत्रालय के श्रम ब्यूरो विभाग के द्वारा होता है।
अब देखिए जो एग्रीकल्चर है, जो कृषि में जो लेबर श्रम लगे हुए हैं, उनके लिए क्या इन्फ्लेशन बढ़ गई है, उनकी सैलरी कितनी बढ़नी चाहिए, है ना, उन्हें कितनी न्यूनतम मजदूरी मिलनी चाहिए, इसको देखने के लिए निकालते हैं C P I A L। इसका भी बेस ईयर है 1986 से 87। इसका संकलन भी कौन करता है, श्रम और रोजगार मंत्रालय, ठीक है। लेबर से आप श्रम याद रखिए तो आपको याद रहेगा कौन निकालता है, ठीक है। C P I R L rural labour, ठीक है, जो मतलब रूरल एरिया है, गाँव है, वहाँ की लेबर पर क्या इफेक्ट पड़ा है, इसको देखते हैं। यह सूचकांक ग्रामीण श्रमिकों के उपयोग में आने वाली वस्तुओं के मूल्यों पर आधारित होता है। इसका आधार वर्ष 1986 से 87 है। इसे श्रम एवं रोजगार मंत्रालय द्वारा निकाला जाता है, ठीक है। इसमें भी लेबर है तो लेबर से याद रखिए श्रम और रोजगार मंत्रालय निकालता है। तो इसके आधार पर ये अलग-अलग इसलिए है क्योंकि हर जगह ना चीज़ों के प्राइस आपको अलग मिल जाएंगे, गांव में अलग मिल जाएंगे, शहर में अलग मिल जाएंगे, तो हमें देखना पड़ता है कि हर जगह की क्या इन्फ्लेशन की स्थिति हो गई है। अब देखिए एक चौथा भी है सीपीआई रूरल प्लस अर्बन, ठीक है, इसे नव उपभोक्ता मूल्य सूचकांक कहते हैं, ये नया है, इसे वर्ष 2011 से ही निकालना स्टार्ट किया गया। ये सूचकांक ग्रामीण और शहरी दोनों प्रकार के सूचकांकों का मिश्रण है, ठीक है। इस ये एक मिश्रण है, इसमें दोनों होंगे, रूरल के भी और अर्बन के भी आंकड़े होंगे। इन दोनों सूचकांकों के संबंध में आधार वर्ष 2012 है। बेस ईयर क्या है, 2012। शहरी क्षेत्र के लिए सूचकांक के आंकड़े एनएसएसओ द्वारा एकत्र किए जाते हैं, ठीक है। आंकड़े कौन एकत्र करता है शहरी क्षेत्र के लिए? एनएसएसओ, जबकि ग्रामीण क्षेत्रों के लिए ये कार्य सांख्यिकी मंत्रालय द्वारा डाक विभाग की सहायता से किया जाता है। और ग्रामीण क्षेत्रों के लिए कौन करता है? सांख्यिकी मंत्रालय। लेकिन अगर आपसे पूछा जाए कि CPI निकालता कौन है, पेपर में आए, तो आप बोलेंगे सीएसओ निकालता है, केंद्रीय सांख्यिकी कार्यालय, ठीक है। ये इस जो हमारा सूचकांक है इसको निकालता है। इसके साथ फ्रेंड्स एक और चीज़ बता देती हूँ मैं कि इसमें क्या होता है, हम छः चीज़ों के समूह के आधार पर इसको निकालते हैं। जैसे इसमें छः जी मतलब CPI की नई श्रृंखला में वस्तुओं और सेवाओं का वर्गीकरण छह समूह में किया गया है, मतलब इनको छह समूह में बांट दिया गया है। जैसे पहला है खाद्य और पेय पदार्थ, दूसरा आवास, तीसरा पान तंबाकू और नशीले पदार्थ, चौथा ईंधन और प्रकाश, ठीक है, उसके बाद पांचवा कपड़े और जूते, और छठवां है मतलब विविध, मतलब जो भी सब चीज़ें आ जाती हैं उसमें सेवाएं भी शामिल हो जाती है। ये छह चीज़ों के आधार पर निकालते हैं। इसमें सबसे ज़्यादा वेटेज खाद्य और पेय पदार्थ का होता है, क्योंकि देखिए कंज्यूमर है तो हम सबसे ज़्यादा अपना हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्या हो गया, खाद, मतलब जो चीज़ें हैं, खाद्यान्न हो गया, तो इसलिए सबसे ज़्यादा वेटेज इसमें खाद और पेय पदार्थ का रहता है। एक चीज़ और, अगर डब्ल्यू पी आई और CPI में बोला, कभी-कभी बोला जाता है कि CPI बढ़ रहा है लेकिन डब्ल्यू पी आई नहीं बढ़ रहा, मतलब तो इंडेक्स, तो क्या होता है कभी एक इंडेक्स ज़्यादा बढ़ता है एक कम बढ़ता है, क्यों? इसका रीज़न क्यों है? क्योंकि दोनों में जो चीज़ें हैं उनका वेटेज अलग-अलग होता है। CPI में सबसे ज़्यादा वेटेज होता है खाद्य और पेय पदार्थ का, और डब्ल्यू पी आई में सबसे ज़्यादा वेटेज है, मैंने आपको बताया था विनिर्मित उत्पाद, मैन्युफैक्चरिंग गुड्स जो हैं उनका वेटेज सबसे ज़्यादा था, ठीक है, डब्ल्यू पी आई में। तो इसके हिसाब से इन, इनके जब इन्फ्लेशन के वो निकलते हैं तो अलग-अलग भी हो जाते हैं, तो इनका रीज़न ये रहता है। अगर पेपर में भी आए तो आपको याद रहेगा। तो चलिए बताइए आपको ये टॉपिक अच्छे से समझ में आया कि नहीं? अब आगे भी, अभी भी ये टॉपिक बचा है, हम इसको आगे और देखेंगे। And thank you so much. In video को लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। Thank you.